जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों 7 अप्रैल 2020 दोपहर दो बजकर सोलह मिनट पर बुध अपनी राशि परिवर्तित करने वाले हैं और अभी जो स्थितियाँ चल रही हैं, ऐसी स्थिति में किसी भी ग्रह का राशि परिवर्तन करना काफ़ी प्रभावशाली रहने वाला है। बुध अभी कुंभ राशि में चल रहे हैं और 7 अप्रैल को कुंभ से निकलकर मीन राशि में प्रवेश करेंगे, जो कि बुध की नीच की राशि मानी जाती है। तो यहाँ जो बुध आएँगे और उसका प्रभाव जो होगा वो कन्या राशि के लोगों पर कैसा होगा, इस वीडियो में हम जानेंगे। देखिए, बुध जो है वो हमारी बुद्धि के कारक ग्रह हैं, ज्ञान के कारक ग्रह हैं, व्यापार के कारक ग्रह हैं, त्वचा संबंधी चीज़ों के कारक ग्रह माने जाते हैं। ऐसी स्थिति में बुध का ये जो गोचर है ये 25 अप्रैल तक रहने वाला है और उसका प्रभाव कन्या राशि के लोगों पर कैसा होगा, चलिए हम जानते हैं। लेकिन उससे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, पास में जो बेल का आइकन है उसको प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। दोस्तों, बुध आपकी राशि के स्वामी हैं और आपके सातवें भाव में गोचर करेंगे, तो बुध का ये गोचर आपके लिए बहुत अधिक प्रभावशाली है। ये आपके दसवें भाव के स्वामी भी स्वामी हैं और इसीलिए देखिए दसवां भाव जो है वो कर्म का भाव है और सातवां भाव जो है साझेदारी का भाव है और दाम्पत्य जीवन का भाव है। इसलिए ये जो गोचर है आपके लिए बहुत अधिक प्रभावशाली रहेगा। इस गोचर के दौरान आपके कार्यक्षेत्र में स्थितियां जो बनेंगी वो आपके पक्ष में होंगी। आप अपने काम में पदोन्नति प्राप्त कर पाएंगे। यही नहीं, आपके वेतन में वृद्धि होती हुई दिखाई देगी। जो लोग घर बैठकर काम कर रहे हैं उनके लिए यहाँ कुछ गोल्डन अपॉर्चुनिटी उनको मिल सकती है, आगे बढ़ने के लिए कई मौके उनको मिल सकते हैं। ये ऐसा समय होगा, ये तेईस दिन का समय यानी 7 अप्रैल से 25 अप्रैल तक का समय कि आप जो काम कर रहे हैं उसमें आप आगे ज़रूर निकलेंगे, सफलता ज़रूर अर्जित करेंगे। और अगर आप कोई व्यापार करते हैं तो आप जैसे ही अपने व्यापार की तरफ लौटते हैं वो तेज़ गति से रफ्तार पकड़ेगा। आपको अच्छी सफलता देखने को मिलेगी इन तेईस दिनों में। देखिए, यहाँ बुध नीच राशि में है, जिसकी वजह से स्वास्थ्य का ज़रूर ध्यान रखना होगा। स्वास्थ्य में थोड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है, इसीलिए स्वास्थ्य में ज़रूर सावधानियां बरतनी है। और आपका जो पूरा ध्यान है आपके जीवन साथी पर होगा, जिनसे लेकर आप कोई कार्य करेंगे, यानी जिनसे सलाह लेकर आप कोई कार्य कर सकते हैं। और यहाँ आपको अपने कार्यों में थोड़ा संयम से काम लेना होगा, धैर्य से अपने कार्यों में आपको आ, काम अपने करने होंगे। आपको ऐसा महसूस हो सकता है कि आपने कुछ गलती की है, तो ऐसी स्थिति में आपको अपने काम को दोहराना है, अच्छे से सोचना है और देखना है कि क्या आपने किया है। हो सकता है कि आपके मन का वहम ही हो।
पिता के साथ संबंध बहुत बेहतर बनते हुए दिखाई देंगे। आप दोनों के रिश्तों में बहुत मिठास रहेगी और जीवन साथी के साथ भी रिश्ते में एक मिठास आएगी, रिश्ता सुधरेगा। आप अपने काम को यहाँ अधिक महत्व देंगे। इस गोचर का जो सबसे अच्छा फायदा होगा वो होगा धन लाभ। धन में इजाफा होता हुआ दिखाई देगा, धन लाभ निश्चित रूप से होगा। आपकी तेज बुद्धि आपके बिजनेस को अच्छे तरीके से आगे लेकर जाएगी। तो ये जो गोचर है ये कन्या राशि के लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन देखिए हम इस गोचर को कह सकते हैं, क्योंकि ये आपकी राशि का स्वामी है और आपके लिए कई तरह की जो युति हैं, कई तरह के जो लाभ हैं वो आपको दिलाएगा। बस स्वास्थ्य का आपको जरूर ध्यान रखना है और अगर आप किसी विदेशी स्रोत से धन कमा रहे हैं तो यहाँ भी आपको अच्छा इजाफा देखने को मिलेगा। अच्छी स्थितियाँ आपके लिए बनती हुई नजर आ रही हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।